हलो गाइज कैसे हो आप सबी लोग तो मज़े में के सो गाइज आप सो गाइज आज हम करने वाले हैं मैट्स प्रॉब्लम से 22 और वो भी फिट्ट टेंडर का ओके सबसे पहला क्वेशन है एडिशन अब एडिशन में सबसे पहला क्या है वन अपॉन एट प्लस थ्री अपॉन प्रॉब्लम सेट में क्या था यहां यहां पर लिख लेता हूं वन अपॉन एड़ प्लस थ्री अपॉन फोर इजिक वर्स का साइन डालने के बाद अभी हमको यहां पर ना हमारे ट्वेंटी वाले प्रॉब्लम सेट में क्या था ट्वेंटी एंटर ट्वेंटीवन में हमने सीधा उपर वाले उपर वालो डिजिट का हमने सीधा एडिशन किया था तो अभी यह प्रॉब्लम सेट नमर्ट ट्वेंटी टुए तो इसमें एसा नहीं होगा इसमें क्या होगा आपको बता दो लिए जो गाइज इसमें ना तो गाइज इसमें आप रोस मल्टिप्लिकेशन होगा मतलब की वन मैं लिख लेता हूँ वन मैं तीप्लाइब और इस इक्वाल्स अब और फिर यहाँ पर प्लस करने के बाद मैं आपको करके बता ही देखाँ आपके पहले एट मुल्टिप्लाइबाइबाइब को प्लस अब क्या करना है इन दोनों का भी क्रॉस मुल्टिप्लिकेशन करना है दब की अब यहां पर अपने हमने क्या किया था कि 8 अपन 4 मतलब की 8 मुल्टिप्लाइबाइब 4 तो अभी हमको इनका उल्टा करना है मतलब कि अभी यहाँ पर हम क्या लिखेंगे 4 मुल्टिप्लाइबाइब एट क्यूंकि अभी यहां पर देख लो 1 अपन 8 है तो हमने वन मुल्टिप्लाइब 4 हमें यहां पर कर लिया फिर वन के नीचे एट आता है तो फिर इसलिए हमने एट मुल्टिप्लाइब 4 कर डाला है अब सेब यहां पर दिख लो अभी यहां पर क्या है 3 अपन 4 अभी यहां पर भी हम 3 से 8 को मुल्टिप्लाइब करेंगे फिर 4 से 8 को करेंगे मतलब अभी यहां पर देखो वन के नीचे 8 है ना फिर 3 के नीचे भी 4 है तो देख लो ऐसा है फिर इसके बाद इसी कोल्स के करकर हमें आगे नहीं लिना है यहां पर लिना है इसी कोल्स का साइन डालने के बाद अब क्या आता है फोर वन गार पूर एक सेकेंड गाईस हां फूर अपन क्या आता है एट एट फॉर जाए एट एंट एट इस तो गाईस एट मिल्टिप्लाइब बाइफ फॉर का एंसर आता है 32 तो हम यहां पर लिख लेता है थर्टी टू तो अब यहां अब हमको और आपको यहां से प्लस का साइन डालने के बाद में इसका वह करने फिर तो गईस एट एट त्री सबट ट्वंटीफोर इकसे एफ मैं एट त्री जाट‌वेंट ट्वंटी फॉर ट्रीफॉर प्म्स क क्या था था एट एट फॉर दा यह फिर और ओ फॉर एट्चांटेट ड्टीट यह यहां यह आएगा है ठीक है गाइस हमारा एंसर आता है तो गाइस अब यहां पर इजी कोल्स का सेंड डलने के बाद में है फॉर है यहां पर यहां पर यहां पर फॉर हम फॉर प्लस ट्वेंटी फॉर और डिनोमेनेटर त्रिटी टू अब यहां पर इजी को सेंड डलने के बाद में ट्वेंटी फॉर प्लस पॉर ओके गाईस ओके गाईस सो ट्वेंटी फॉर प्लस पॉर ट्वेंटी फॉर प्लस पॉर का एंसर आता है है तो गाइज 24 प्लस 4 का एंसर आता है 24 के बाद क्या आता है 24 के बाद 25 26 27 28 सो गाइज एंसर आता है 28 अपन 32 अब हम यहाँ पर नेक्स्ट नमबर लेंगे तो गाइज आपको कुछ इस मेतड़ से सॉल्व करना है ओके गाइज आपको इस मेतड़ से सॉल्व करना है तो प्लीज इस वीडियो को ध्यान से देखना सो नेक्स नमबर सो गाइज नेक्स नमबर है 2 2 अपन 21 2 अपन 21 plus 3 अपन 7 अपन 7 मुल्टिप्लाइ ओ सरी इज अपन 7 इस इक्वाल तो मुल्टिप्लाइ बाइज एंड तो ट्वेंटी वन मुल्टिप्लाइ बाइज सेवें अपन प्लस का साइन डालेंगे और फिल और फिर यहां पे कहते हैं था हमने ना थी से एट को मुल्टिप्लाइ किया तो तो यहां पे भी 3 से 21 को मुल्टिप्लाइ बाइज करेंगे 3 मुल्टिप्लाइ बाइज को इनका मुल्टिप्लिकेशन करना है शेवें चेहन जान था ही 7 7 तो गउल्टिप्लाइ बाइज करेंगे वाद अब 21 मुल्टिप्लाइ बाइज सेवें सो 21 मुल्टिप्लाइ बाइज सेवें के आंसर आता है वन फॉर्टी सेवन सो गाइज ट्वंटी वन मॉल्टिप्लाइबर सेवन एंचर आता है वन फॉर्टी सेवन अब यहाँ पर प्लस का सेंड डलने के बाद में है त्री ऑप सोरी त्री मॉल्टिप्लाइबर ट्वेंटी वन का एंसर आता है 63 एंसर आता है गाइज 3 मॉल्टिप्लाइबर ट्वेंटी वन का एंसर आता है 63 तरी करें वह मेरे को खाका सी आ गयिती ते ऑफिर गलएज सेवन मुल्टिप्ला पे 21 का एंसर तो पता ही है 147 सो काई मैं आपको बता देता हूं अगर बड़ा डिजिट आ गया है मतलब 29 39 और यहां पर एक सिंगल डिजिट है सो क्या करना है आपको अब यहां पर देख लो 7 वंजा 7 लिख लिया और 7 टूजा 14 तो क्या एंसर आया 147 अब सेम यहां पर 3 वंजा 3 लिख लिया 3 टूजा 6 63 अपन लिख लिख लो है 147 आगया अब फिर इजिक वल्स कर्सेंट लने का बाद में 40 प्लस 63 अब पॉर्स 147 इजिक वल्स क्या आता है देखो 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 14 प्लस 63 का एंसर अरे यार क्या ओर है एक स्कुन हाँ 14 प्लस 63 का एंसर आता है 77 एंसर आता है मतलब की 77 अपन 147 147 का एंसर आता है 177 77 अपन 144 शोरी 147 वैं सो गाइस अब इसके लिए तो बहुत पेज़े जाने वाले हैं तो थोड़ा अगला पार्ट भी हम इसका करने वाले हैं सो एडिशन एडिशन तो में कम्लिट करने वालों आज के पार्ट में और और फिर कल के पार्ट में हम यह निचे का कम अपन लिए 2 upon 5 plus 1 upon 3 अभी इक वो दो दो आट में 2 multiply by 3 5 multiply by 3 इच पो आट 1 multiply by 5 and 3 multiply by sorry guys मुझे आज जरह खासी आ रही है so guys अभी यह देख लो 3 by 3 3 by 2 by 6 1 second 3 by 3 by 3 by 2 by 6 5 by 3 by 15 so 15 15 plus का सेंड डलने के बाद में 5 and 5 upon 15 आएगा guys is equal का सेंड डलने के बाद में अपने यहाँ पर तो नहीं करने वाला क्योंकि यहाँ पर हमको next करना है so guys इसलिए में यहाँ पर कर रहा हूं ठीक है guys इसा नहीं कि मैं मतलब मेथड वाइस नहीं कर रहा हूं लेकिन मैं पेजस को बचा रहा हूं सो अब देखे लो 6 प्लस 5 और 15 अच्छे इस पर का सेंड डालेंगे और फिल so guys 6 प्लस 5 का एंसर आता है 11 अपन 15 इसका एंसर आता है so next question के आगे हम बढ़ते हैं so next question है 2 upon 7 एक सेकेंड एक सेकेंड गाईज एक सेकेंड एक सेकेंड देखे लो 2 2 upon 7 प्लस 1 upon 7 so guys मैं यहाँ पे लिख लेता हूं 4 4 को क्या है 2 upon 7 2 upon 7 7 plus 1 upon 1 2 it equals 2 multiply by 2 2 and the second one is 7 multiply by 2 plus 1 multiply by 7 is equals 2 multiply by 7 is equals 2 to the 1 second 2 to the 4 answer 4 आता है और 7 7 7 7 to the 14 14 ना तो गाईज अब हम यहां पे प्लस का सेंड डालेंगे और यहां पे क्या है 7 7 7 upon 14 ना यहां पे is equals का सेंड डालने के बाद में पेजिस को वेश्ट में तो करना हूं लेकिन method wise करेंगे तो अच्छा दीखेगा so 4 plus 7 upon 14 is equals इसका answer आता है 7 plus 4 का answer आता है